दोस्तों हम वरते एक साथ काम करते हैं कहीं रोटी बनाते हैं कहीं चावल बनाते हैं कहीं हजबन की टाइव्ट देके आते हैं तो yht mercy को सौक्ष परनाते हैं और chúng चाहसर दूद जो है वह उबल के गिर जाता है मलाई तो खराब होती ही है साथ में गैस भी खराब हो जाता है तो हमें हमारी अम्मी ने एक ट्रिक बताया कहने लगी जब भी तुम काम में लगती हुँ ना तो दूद के उपर एक बेलन को रख दिया करो तो चलिए देखते हैं यह तो आती है या नहीं क्योंकि हमारा दूद तो रोज उबलता है तो यहां पर हमने बेलन रख दिया है चलिए बस अब इंतिजार करते हैं कि यह उपर आता है और नीचे गिरता है या नहीं तो यहां पर देखिए दोस्तों दूद ऊपर आना शुरू हो गया है तो यह धिरे धि बहुत ही अच्छा बहुत ही अच्छा देखिए यहां पर दूद पुरी तरीके से रुक चुका है वह बाहर नहीं आ रहा बेलन को टच हो गया है और टच होने की वज़े से उसमें एक जगह बन गई है जिसे ऑक्सिजन अंदर